आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो स्टूडेंट, यहाँ पे जो सिंपल सा क्वेश्चन रखा है ये है कि the rock in cold region get cracked in winter and explain why. ठीक है, देखो जो रॉक्स होते हैं, ठीक है, जो कि कोल्ड रीजन में पाए जाते हैं, ठीक है, ऐसा रीजन जहाँ का टेम्परेचर नेगेटिव में जाता है, ठीक है, जीरो डिग्री सेल्सियस से भी नीचे जाता है, ठीक है, उस रीजन में जो रॉक्स होते हैं, ठीक है, विंटर के दिन में, ठीक है, क्या होता है कि उसमें क्रैक आ जाते हैं, ठीक है। तो ऐसा क्यों होता है? तो देखो जो रॉक होता है ना, सपोज कर लो ये रॉक है, ठीक है, तो ये रॉक अपने अंदर बहुत सारा वाटर के मॉलिक्यूल्स ट्रैप करके रखता है, ठीक है, अपने अंदर बहुत सारा वाटर के मॉलिक्यूल्स ट्रैप करके रखता है, ठीक है। अब देखो वाटर का एक प्रॉपर्टी होती है, वाटर एक एनोमलस प्रॉपर्टी शो करता है, ठीक है, जनरल प्रॉपर्टी से इसका अलग बिहेवियर होता है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर भी वही है, due to anomalous behaviour of water, ठीक है। होता क्या है एनोमलस बिहेवियर में कि देखो जैसे जैसे टेम्परेचर डिक्रीज करता है, ठीक है, जो जनरल सब्सटेंस है, ठीक है, एक जनरल बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, अगर टेम्परेचर डिक्रीज करेगा, ठीक है, तो जो डेंसिटी होता है, एवरेज डेंसिटी सब्सटेंस का, ठीक है, वो इंक्रीज करता है, ठीक है। नाउ डेंसिटी इंक्रीज करेगा यानी कि जो वॉल्यूम है, क्योंकि जो डेंसिटी होता है वो क्या होता है, मास बाई वॉल्यूम, ठीक है। अब देखो तो मास तो चेंज नहीं हो सकता है, ठीक है, मास तो फिक्स है, ठीक है। तो अगर डेंसिटी इंक्रीज कर रहा है, इसका क्या मतलब कि वॉल्यूम डिक्रीज कर रहा है, ठीक है। तो वॉल्यूम डिक्रीज करता है, डेंसिटी इंक्रीज करता है अगर टेम्परेचर डिक्रीज करें तो। लेकिन वाटर के केस में क्या होता है कि अगर जैसे जैसे टेम्परेचर डिक्रीज करते हैं, ठीक है, जब टेम्परेचर का वैल्यू 4 डिग्री सेल्सियस आता है, सपोज कर लो 20 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है अभी, ठीक है, कुछ वाटर ये इसमें ट्रैप्ड है, ठीक है। अब देखो जैसे जैसे टेम्परेचर डिक्रीज करेंगे, ठीक है, ये डेंसिटी का वैल्यू क्या होगा, इंक्रीज होगा, इस वाटर का जो डेंसिटी है उसका वैल्यू इंक्रीज होगा, ठीक है। तो इसका मतलब कि वॉल्यूम का वैल्यू डिक्रीज कर रहा होगा, ओके। नाउ जैसे जैसे टेम्परेचर 4 डिग्री सेल्सियस आएगा, ठीक है, इस वाटर का डेंसिटी मैक्सिमम हो गया रहेगा एंड वॉल्यूम का वैल्यू मिनिमम हो गया रहेगा, ठीक है। अब देखो इससे जैसे ही 4 डिग्री से और भी नीचे टेम्परेचर गया, ठीक है, 3 डिग्री सेल्सियस, उससे भी नीचे माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस ऐसे, ठीक है, तो ये जो वाटर ट्रैप्ड है इसके अंदर वो आइस के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, वो फ्रीज हो जाएगा, ठीक है, आइस बन जाएगा, ओके। अब होता क्या है कि 4 डिग्री सेल्सियस पे जो वाटर होता है उसका डेंसिटी सबसे हाईएस्ट होता है, जैसे जैसे उससे नीचे जाएंगे डेंसिटी का वैल्यू जो एवरेज डेंसिटी है, ठीक है, उसका वैल्यू डिक्रीज करने लग जाता है। अब डेंसिटी का वैल्यू डिक्रीज कर रहा है, ठीक है, नाउ डेंसिटी का वैल्यू डिक्रीज कर रहा है तो होगा क्या कि वॉल्यूम का वैल्यू इंक्रीज कर रहा होगा, क्योंकि मास का वैल्यू चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है, तो वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा होता है, ओके। अब यहाँ पे आइस बन चुके हैं, ठीक है, एंड वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा है, ठीक है, यानी कि जैसे जैसे वाटर ठंडा होगा आइस बनेगा, ठीक है, आइस बनने के बाद क्या होता है कि ये एक्सपैंड करता है, ठीक है, वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। अब ये एक्सपेंड करेगा तो क्या होता है कि एक्सपेंशन की वजह से क्या होता है कि इस रॉक में क्रैक आ जाता है, ठीक है। तो यही बिहेवियर की वजह से क्या होता है कि जो कोल्ड रीजन्स होते हैं, ठीक है, उनमें विंटर के दिन में उनके जो रॉक्स होते हैं, उस रीजन में जो रॉक्स पाए जाते हैं, ठीक है, उनमें क्रैक देखने को मिलता है हम लोग को। Okay, so this is the explanation for this question. अगर इसका आंसर देखें, due to anomalous behaviour of water as the temperature goes below zero degree Celsius, ठीक है, फ्रीजिंग ऑफ वाटर ऑकर्स, ठीक है, वाटर जो है वो आइस बनने लग जाता है। ओके, नाउ जो आइस है, ओके, उसका जो एवरेज डेंसिटी होता है, ओके, वो वाटर के एवरेज डेंसिटी से कम होता है, ठीक है। तो वही होता है कि and average density of ice decreases, ठीक है, एंड इसके वजह से क्या होता है कि जो जितने वॉल्यूम में वाटर था, ओके, आइस उससे ज़्यादा वॉल्यूम ऑक्यूपाई करता है, ठीक है, तो एक्सपेंशन होता है, ठीक है, तो volume of ice increases which causes crack in the rock, ठीक है। तो ये है इस क्वेश्चन का answer. I think it is clear to you. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।